नमस्कार मित्रों, REET 2020 की घोषणा शिक्षा मंत्री जी के द्वारा काफ़ी टाइम पहले की जा चुकी है और 2 अगस्त को संभावित परीक्षा तिथि भी घोषित की जा चुकी है। और पहले का रिकॉर्ड देखें तो जब भी REET की परीक्षा तिथि घोषित हुई है उस समय एग्जाम हुआ है। तो अगस्त का आप टारगेट मान के तैयारी करें तो आप यहाँ देखेंगे थंबनेल में फ्री सेमिनार, मैराथन क्लास, नियमित बैच, टेस्ट सीरीज आदि बहुत सारी जो चीज़ें हैं ये, और इन सब की जानकारी जिसमें टेस्ट शेड्यूल क्या रहेगा, पुरस्कार, टेस्ट में जो प्रथम आएगा पुरस्कार, नए बैच, इन सब के लिए आप ये वीडियो देखें। परफेक्ट कोचिंग का भी परिचय आपको करवाएंगे। बुगाले स्टेशनर्स से आप संपर्क कर सकते हैं Sujangarh से। और ये जो परफेक्ट कोचिंग है उसके प्रणेता, उसके संचालक ये है श्रीमान प्रेमाराम जी बुगालिया। और थोड़ा और बता दूं, इसी कोचिंग में फ़िलहाल पुलिस कांस्टेबल और पटवारी के बैचेज जारी हैं। ये माधव चारण फर्स्ट रैंक रैंकर है पिछली भर्ती से। ये लालचंद जी जो यहीं पोस्टेड है चूरू डिस्ट्रिक्ट में ही, तो ये जानकारी मैं पहले भी दे चुका हूँ। और ये परफेक्ट कोचिंग का स्टाफ और जो टॉपर्स जो सिलेक्टेड है उनके साथ में। तो अब दोस्तों हम आते हैं विषय पे कि ये टेस्ट सीरीज क्या रहेगी, इसका पूरा शेड्यूल क्या रहेगा और बाकी जो तमाम जानकारी है उसके लिए आपको दिखाते हैं PDF। तो मित्रों पहले मैं आपको बता दूं कि टेस्ट सीरीज किस लिए ज़रूरी है। अगर आप पहले के विद्यार्थी है, यानी आपने तैयारी अच्छी कर रखी है REET की पिछली बार भी, और आप कुछ ही नंबरों से रहे हैं, तो इस बार आपको अपने मूल्यांकन के लिए टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी चाहिए। अगर आप नए विद्यार्थी हैं तो आपको नियमित बैच और टेस्ट सीरीज दोनों भी ज्वाइन करने चाहिए, या फिर आप सेल्फ स्टडी करते हैं तो भी आपके लिए टेस्ट सीरीज फायदेमंद रहेगी। तो स्थान आपको पता ही है, perfect coaching classes, Agrasen tower, station road, Sujangarh, यहाँ पे आप आ सकते हैं। REET या rtet 2020 परीक्षा तिथि 2 अगस्त 2020 हेतु टेस्ट सीरीज होगी। टाइम टेबल यहाँ दिया गया है पूरा, और ऑफलाइन रहेगा। देखिए ऑफलाइन ऑनलाइन आप पढ़ाई हालांकि करते हैं, मगर टेस्ट अगर आप ऑफलाइन देंगे तो वो एक 100-200 लोगों के बीच में हम टेस्ट देते हैं, उनके बीच में हमारी क्या रैंक रहती है, और OMR बेस्ड आप देते हैं, क्या गलतियां रहती है OMR भरने में, वो सारे अनुभव जो है एग्जाम हॉल के वो आपको मिलेंगे। तो इसका ये आपको थोड़ा बेनिफिट रहेगा। और एक चीज़ और, इन टेस्टों का आयोजन एस पी श्योराण सर हैं जो जयपुर के फैकल्टी हैं, उनके तैयार किए हुए हैं पेपर, वो लेंगे।
ठीक है, आगे हम बात करें कि ये इसका टाइम टेबल रहेगा और टेस्ट का जो समय है वो 11 से साढ़े बारह फिलहाल फिक्स किया गया है। अगर आप दूर दराज से आते हैं, ये संडे को ही रहेंगे, ध्यान रखना संडे को ही रहेंगे। अगर आप दूर दराज से आते हैं, मान लीजिए किसी दूसरे ज़िले से, तो आप 11 बजे तक पहुंच सकते हैं। अगर किसी वजह से लेट होता है तो हम 11 का 12 भी कर सकते हैं टाइम, वो बैच शुरू होने के बाद करेंगे। तो जैसा कि प्रेमाराम जी बुगाले साहब ने बताया कि ये जो टेस्ट सीरीज़ है वो 2 फरवरी से प्रारंभ होने जा रहे हैं संडे से, ठीक है, और 31 मई तक ये चलेंगे। तो फरवरी से मार्च, अप्रैल, मई, लगभग 3 महीने में आपका कोर्स जो है वो आप सेल्फ स्टडी करके पूरा करेंगे। आपको बुक्स बताई जाएगी और उनमें से आपका टेस्ट लिया जाएगा। 100 क्वेश्चन रहेंगे हर टेस्ट में, 16 टेस्ट होंगे यानी 1600 क्वेश्चन, 90 मिनट आपको हर टेस्ट में दिए जाएंगे। ओएमआर सीट पर भरनी होगी आपको, फिर आपको रिजल्ट जो है वो व्हाट्सएप पे परिणाम आपको बता दिया जाएगा क्या आपकी रैंक रही। तो 2 फरवरी को सामाजिक विज्ञान कक्षा 6, यानी इसमें रहेगा क्या, अगर आप विज्ञान के हैं या आप सामाजिक विज्ञान के हैं, यानी आर्ट के स्टूडेंट हैं या आप साइंस के हैं, तो साइंस के लिए भी और सामाजिक वालों के लिए भी, दोनों के लिए टेस्ट सीरीज है ये। इसमें आप ध्यान में रखें, कक्षा 6 से लेकर 10 तक का जो राजस्थान बोर्ड है, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, उसकी जो पुस्तकें चलती हैं, चाहे वो विज्ञान की हो, चाहे वो सामाजिक की हो, चाहे वो हिंदी की हो, तीनों ही ये ही रहेगी और इन्हीं से टेस्ट जो है लिया जाएगा। तो आपको कह दिया जाएगा कि 2 फरवरी तक आ, तक आप कक्षा 6 की, आप सामाजिक की और विज्ञान की पुस्तक पढ़ लें, जो जो सिलेबस में है वो वो पाठ पढ़ लो या पूरी किताब पढ़ लो, छोटी सी किताब है, उसका पूरा टेस्ट आपको ले लिया जाएगा 2 तारीख को। उसके बाद में अगली जो 9 तारीख है, जिसको कि संडे है, तो हिंदी व्याकरण के लिए किताब चलती है, या नीचे दिया गया उसका नाम, जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के द्वारा प्रमाणित है, उनके द्वारा मान्यता प्राप्त किताब है, जो चलती है 9 से 12 तक बोर्ड के, R B, R B S E board की। तो इसके क्या है, 3 या 4 हिस्से में बांट के इसको पृष्ठ 1 से 33, और मनोविज्ञान के लिए जैसे 5 यूनिट है तो पहली यूनिट, तो इनके कुल मिलाकर जो है अंक जो यानी 100 क्वेश्चन बनाकर और उनका टेस्ट आपसे लिया जाएगा 9 फरवरी को। तो इसी तरह से सप्ताह दर सप्ताह जो है ये सिस्टम रहेगा, फिर कक्षा 6, फिर कक्षा 7, फिर कक्षा 8 की सामाजिक, और इसी तरह से ये पृष्ठ बढ़ते जाएंगे, यूनिट बढ़ती जाएगी, ठीक है। फिर हिंदी व्याकरण के पृष्ठ बढ़ गए। अब आगे क्या होगा, 29 मार्च, 1 मार्च, 15 मार्च, 29 मार्च, यहाँ क्या है, चूंकि 8 और 9 को होली है इसलिए वो अवकाश रख दिया है। तो यहाँ पर फिर 6, 7 और 8 का संयुक्त पेपर होगा। 3 क्लास आपने पढ़ ली ताकि रिवीजन हो जाए, आप कहीं भूल नहीं जाओ, तो वो पुस्तकें आपने जो अंडरलाइन कर रखा है उसको आप पुनः रिवीजन करके आएंगे। और ये भी आपको वहाँ बताया जाएगा कि पिछली बार जो क्वेश्चन आए थे वो किन किन किताबों से कितने कितने पृष्ठ संख्या से जो है क्वेश्चन आए हैं कि छठी के सामाजिक, सातवीं के सामाजिक, आठवीं, नौवीं, दसवीं विज्ञान, इनसे कहाँ से किस पृष्ठ से क्वेश्चन जो उठाए गए हैं, तो अधिकांश पेपर इन्हीं किताबों से बनने की संभावना है। फिर आप इस तरह से टाइम टेबल अपना रहेगा, कक्षा नौ, फिर कक्षा दस, फिर कक्षा नौ दस का संयुक्त, फिर इधर हिंदी की शिक्षण विधियाँ, सामाजिक की शिक्षण विधियाँ, शिक्षा मनोविज्ञान, बहुत सारी चीज़ें जो है इसमें कवर होने वाली है। टोटल लगभग सामाजिक विज्ञान कवर हो रही है, विज्ञान कवर हो रही है, हिंदी कवर हो रही है, हिंदी की शिक्षण विद्या कवर हो रही है, और उसके अलावा आपके शिक्षा मनोविज्ञान पूरी कवर हो रही है आपके, जैसे यूनिट पाँच हो गया। तो आप इसको आप देख लेना आराम से, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जैसे देखो आप एक तो ये पेज है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें, ये लो, ठीक है, नौ तक आ गया इसमें, ये ये नौ तक आ गया, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो आप इसका। इसके बाद में ये लेके दस से लेके और ये सोलह तक, इसका आप एक स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है। तो ये टाइम टेबल आपके पास में रहेगा। अब आप पहले ही आके पंजीकरण करवा देवें या फिर आप जो है कमेंट करके बता देवें। और इसके अलावा जैसे देखिए ये लास्ट में क्या होगा, हिंदी व्याकरण संपूर्ण, मनोविज्ञान संपूर्ण, ये शिक्षण विधियाँ, ये छः से दस तक की किताब संपूर्ण, उसका पेपर। तो एक बहुत अच्छा माहौल और ये मिलने वाला है। संजय पाल जी ने जो है, श्योराण साहब ने ये पहले भी इनका आयोजन वो कर चुके हैं, तो इनमें अच्छी तैयारी, अच्छा कॉन्फिडेंस आपको जो है मिलने वाला है। सामाजिक के लिए ये छः से दस तक की जो किताबें चलती है राजस्थान में वो, और हिंदी व्याकरण के लिए ये किताब है हिंदी व्याकरण एवं रचना प्रबोध, इस नाम से आपको पाठ्य पुस्तक की दुकान में मिल जाएगी, या आपके परिवार में कोई बच्चे पढ़ रहे हैं उनके पास मिल जाएगी। कक्षा नौ से बारह लिखा रहता है। मनोविज्ञान हेतु वंदना जादौन को इन सर ने चुना है, जो कि एक बहुत ही सरल भाषा में लोकप्रिय पुस्तक है मनोविज्ञान की, और शिक्षण विधियों के लिए लोकप्रिय पुस्तक है मंगल्स। तो ये पुस्तकें आप जो है आपको दे दिया जाएगा टारगेट, तो आप इन पुस्तकों को स्टडी करें और एक पेज बाई पेज आपके पास सामने टारगेट रहेगा कि सात दिन में आपको इतने पृष्ठ पढ़ने हैं और फिर उसका टेस्ट लिया जाएगा। तो आपको लगेगा कि आपकी तैयारी जो है वो जून तक कंप्लीट हो चुकी है। उसके अलावा आप और सेल्फ पढ़ेंगे ही। इन सोलह टेस्ट की फीस जो है पंद्रह सौ रुपये रखी गई है संपूर्ण फीस सोलह टेस्ट की। संपूर्ण टेस्ट सीरीज में पहला, दूसरा और तीसरा जो टॉपर्स होंगे उनको आकर्षक पुरस्कार भी दिया जाएगा। हर टेस्ट में नहीं, कंबाइंड जो है सोलह टेस्ट अटेंड करेगा उनमें से जो टॉपर्स बनेंगे सोलह टेस्ट में जो औसत एवरेज जो टॉप रहा तो तीन पुरस्कार जो है इक्कीस जून जो कि योग दिवस और सबसे बड़ा दिन है उस दिन दिया जाएगा। तो ये तो अपनी हुई बात टेस्ट सीरीज के बारे में, ठीक है। अगर आपको ये टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है तो आप कमेंट करके इसमें आप बताएं, अपना नाम बता दें, आपका नाम नोट कर लिया जाएगा। अपने मोबाइल नंबर भी आप बता सकते हैं, नहीं तो केवल आप नाम और गांव का नाम, स्थान का नाम बताते हैं।
दो फरवरी से स्टार्ट होने वाले हैं। आप कोशिश करें कि आप किसी भी टेस्ट से वंचित नहीं हो। और संडे को है तो आप कोई भी काम करते हैं तो भी आप आ सकते हैं। आप या आपके परिवार के लोगों को आप बताएं। आगे हम बात करने वाले हैं इसी वीडियो में जो मैराथन क्लास और रेगुलर क्लास की। तो टेस्ट सीरीज़ का आपके क्लियर हो गया, और भी कुछ आपके रह गया है तो आप मुझे कमेंट करके जो है इसमें पूछ सकते हैं, उनका जवाब आपको दिया जाएगा। अब देखिए रेगुलर क्लास की बात करें तो जैसा कि पुगालिया जी ने बताया कि दो प्रकार के बैच जो है इस बार प्रारंभ होने वाले हैं। एक तो रहेगा मैराथन और एक नियमित। पहले आप ध्यान में रखें फ्री सेमिनार, ये जो संडे है 19 तारीख को, 19 जनवरी, तो संडे के दिन दोपहर दो बजे, दो से चार बजे तक फ्री सेमिनार रहेगा, जिसमें जो टोटल फैकल्टीज है वो अपने अपने सब्जेक्ट के बारे में बताएंगे, कुछ टॉपिक भी आपको बताया जाएगा, कुछ पढ़ाया जाएगा और आगे की जो प्लानिंग है वो बताई जाएगी। तो फ्री सेमिनार आप ज़रूर अटेंड करें। REET की तैयारी कैसे करें, ज़रूरी नहीं कि आप कोचिंग के लिए, आप घर बैठे भी कैसे तैयारी करें। तो अगर आप Sujangarh आसपास के हैं तो आप इस फ्री सेमिनार को ज़रूर अटेंड करें। दोपहर दो से चार संडे उन्नीस तारीख, ये उन्नीस जनवरी। अब मैराथन क्लास जो है ये उन लोगों के लिए है जिनके पास में समय कम है, तो वो लोग एक से डेढ़ महीने में पूरा अपना कोर्स पूरा करवाना चाहते हैं, तो समय रहेगा प्रातः दस से पाँच बजे, या फिर अगर ये भी कम पड़ा तो प्रातः नौ से छः बजे, यानी कुल मिला के आपको पूरा दिन जो है वो पढ़ने में ही देना है। तो इस दरमियान जो है करीब डेढ़ माह में जो REET का कोर्स है, जिसमें हिंदी, अंग्रेजी या जो भी आपकी भाषा है, सामाजिक है, मनोविज्ञान है, या फिर आपकी विज्ञान है, जो भी आपका रहेगा, आपका पंजीकरण होगा पहले, और आप जो है ये ले सकते हैं क्लास। नियमित बैच की बात करें तो नियमित बैच के लिए जो रेगुलर बैच है जिसमें कोर्स की अवधि रहेगी तीन से चार माह है, ये उन लोगों के लिए है जो घर गृहस्थी या कामकाजी या रोजगार में लगे हुए हैं, तो वो शाम को तीन बजे से लेके छः बजे तक का समय रहेगा। इसमें थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है, साढ़े तीन, तीन, छः, साढ़े छः, ठीक है, दो से पाँच जो भी है, तो ये लगभग शेड्यूल ये रहेगा तीन से छः अमूमन। इसमें करीब तीन से चार माह में कोर्स पूरा होगा। तो फ्री सेमिनार आप ज़रूर अटेंड करें। मैराथन क्लास अगर आप लेना चाहते हैं तो आप कमेंट करके बताएं, या फिर आप बुगालिया स्टेशनर्स Sujangarh से आप संपर्क करें। और दोनों बैचेज जो है नियमित बैचेज, इनके लिए भी जो है, और बैचेज कब प्रारंभ हो रहे हैं, सोमवार से बीस तारीख से ये बैचेज प्रारंभ हो रहे हैं। टेस्ट सीरीज प्रारंभ हो रही है दो फरवरी से, तो उसके लिए आप पहले ही बताएं ताकि उस हिसाब से फोटोकॉपीज, ओएमआर सीट जो शीट है आपकी, वो सब आपकी रिजर्व रखी जाए। तो दोस्तों I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो आप कमेंट करें, और आपके कोई साथी परिवार के लोग अगर कोई इस तरह से आसपास माहौल से आसपास के हैं और आप ये ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप उनको ज़रूर शेयर करें वीडियो।
और कोई आपकी क्वायरी हो तो आप मुझे यहाँ कमेंट करना, जिसका जवाब आपको दिया जाएगा। रही बात इस बैच की फ़ीस की, ये जो मैराथन और नियमित है, तो जैसा कि संचालक महोदय ने बताया कि जो दो साल पहले थी लगभग वही फीस है, सामान्य फीस जो अमूमन जो नॉर्मल फीस है वही है। और जो पुराने विद्यार्थी हैं उनको दस प्रतिशत डिस्काउंट दिया जाएगा। जो टेस्ट सीरीज़ और फीस, टेस्ट सीरीज़ और बैच दोनों लेना चाहें उनको भी डिस्काउंट रहेगा। तो आप बुगालिया स्टेशनरी से आप संपर्क करें। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।